नमस्तार बीडीवी न्यूस के इस बुलेटेन में आपके साथ महीं स्वाती शेयर से जुरी खबर को देखने अज़सार से लेकिन सबसे पहले ज़र डालते हैं घडलाइन्स पर राणिता कला इद्गा और सदर इज़साथानी की तमाब बज़बों और इद्गाहों में अधा की इसे दुज़्रह की नमाज मुल्क की तरक्की और अमन की दुआएं मांगी गए नेतजी सुभाशन रिबूस केंगे कारगार ने भी अधा की गए ये जुज़ादी नमाज बंदी और कैदियों ने नमाज अधा कर एक दूसरे को कने लगा कर दी मुपारक बात और सर्वार में के रांजी बड़ापत्य शराब दुकान में जिसे बतमाशों ने दुकान में की चमकर सोटों सर्मशारी पर सर्वार से दिया हमला वारदाक की सीजी की भी दियों सामने आने कुर्बानी का पर इदजुहा परमपरागत आस्ता और उल्लाव के साफना आये गया राहिताली इज्जा में शहजादाई मुप्तियाजम मद्य प्रदेश हजरत सूफी दिया उल्हस कादी बुर्हानी ने इदजुहा की नमाज अधा कराई अपनी तक्वीर में उन्होंने कहा कि कुर्बानी के पर्व को शाजिंता से मनाई ताकि किसी की भावनाव को फिर्दा महुचे मुस्लिम धर्मावन अंभियों के प्रमुप पर इदजुहा परमपरागत आस्ता और उल्लाव के साथ मनाये गया इस्लामी धर्म ग्रंथों के अनुसार लगवस पांच जार वर्ष पुर्व पैगंबर हजरत इबराहीम अल्लेहिस्तलाम ने अपने प्यारे फर्जन्द हजरत इसमाईल अल्लेहिस्तलाम को कुर्बानी के वास्ते पेश किया दरसल ये एक इम्तिहान था जिसमें हजरत इबराहीम अल्लेहिस्तलाम कामियाब होई और खलीला गहलाए हजरत इसमाईल के बसे एक चौपाई की कुर्बानी कुबूल हुई कुर्बानी के इसमाई यादगार के उपलक्ष में हर साल दुनिया भर के मुसल्मार इद्जुहा बक्रीप के मौके पर कुर्बानी पेश कर अल्ला के हुजूर में अपनी बंदगी का सबूत पेश करते है इस सफर पर रानिता लीगगा में शहजादा मुफ्तिय आजम मध्य प्रदेश हजरत सूफी जिया उलहक काद्री बुर्हानी ने इद्जुहा की नमाज अदा कराई और अपनी तक्रीप में उन्होंने कुर्बानी का महत्व बताया कुर्बानी वो अभल है कि जो अल्लह को बहुत जादा है और कुर्बानी का मतलब यह होता है कि अगर हमें अपनी अदीज ते अदीज तर चीज भी अपने रख की गज़ा और कुश्वजू के लिए कुर्बान करनी पड़ जाए तो बहेंदियत मुस्लमान हम कुश्व दिली के साथ चाहे हमारा माद हो तॉल्ट हो चाहे हमारी जान हो चाहे हमारी भार और अलाद हो हम अपने रख की रजा के लिए सब खुच उसकी रह में कुर्बान करने विल्म को आखा ने नूर की उसर्बाया वो इसलिए कि इल्म, जिहालत और उसराही के खंधेरों से निकाल करके एक इंसान को सीधी राह देंगे अगर आप इनका इल्म अपने बच्चों को हासित कराएंगे तो आपके बच्चे खुद भी गलग रहां पर चली नहीं चलेंगे अगर आप से बल्ती होगी तो आपके बच्चे आपकी भी इफलाः करेंगे आपके बच्चे आपके वtsक prepared और आपके बच्चे आपके फर्मा बर्दार रहेंगे अब सब चिसे बरी बात अगर आप भी इनकाल एक्स्ने बच्चों को हासित कराएंगे तो आपके बच्चे अल्ला और उसके रसूल के फर्वा पर्दार हो जाएगा तो उसकी दुनिया भी काम्याद हो जाएगी उसकी आफिरत भी काम्याद हो शहजादे जिया उल्हक ने कहा कि कुर्बानी के इस पर्व को शालींता से मनाएं ताकि किसी की भावनाव को ठीस न पहुँचे और देश हेवन दुनिया में अमन चैन कायम रहे यही उम्मीद करता हूँ कि सारे शहर वासी जो है इस तहवार को हर शोल्लास के साथ मनाएंगे और इस बात का खास ख्याल रखेंगे कि शहर का अमन चैन और जो एक भाईचारे की फिजा है उसको कोई खराब न कर पाए और यह mbी आपके मिडिया के माधधम से अपील करूँगा कि इस तहवार में खास तोर पर 抗रीबोग्वों को खास याद करें और जो भी आपकी कुर्बानिया हो जो भी कुर्बानिया दे और गर गरीबों को जरूर याद करे गरीबों को ना भूले अगर हमारा समाज गरीबों को याद रखेगा तो ही हमारा समाज एक बड़े दिल वाला समाज कहना आएगा और जो भी ऐसी ताकते हैं जो अमन चैन खराब करती हैं हमें उनसे दूर रहना है, खुद को भी दूर रहना है, अपने परिवार दोस्तों को भी दूर रहना है, एक बार फिर से मैं बखरीती मुबारक बाद आपके माद्धें से देने चाल रहा है। आप देश दुनिया में अमन के लिए दूआएं मागी गई, सदर इस्तेश मस्जित में भी मुस्लिन घर्माव नम्भियों ने नमाज अदा की और सभी ने एक दूर रहना है, और दुनिया में अमन के लिए दूआएं मागी है। आप दूआएं में आपके में अमन के लिए दूर रहा है। कर बो कि दो दो है ये जो जासा की विए उतिसे पक्राम के लिए के दिए नाम 始दता है इद लखशा जिसे आम तोर पर बक्रा ईत के लाम शाद किया जाता है मुसल्मानों ने सフरेड की इतगागा में जो है एड की नमाज अदा की है और भाईचारे की अमने सलामती के लिए दौा मांगी गई है और यही दौा करते हैं कि अल्ला तब्रक ताला हमारे मुलक के हिंदुस्तान को फसाल रखे और मजीद और तरक्या अता फर्माए कि हमारा मुलक के पूरे वर्ल्ड के अंदर फर्स्ट नंबर पर रहे और अल्ला और तरक्या अता फर्माए के मौके पर सभी ने एक दूसरे को गले लगाया और आपकी भाईचारे का पैगाम दिया और अभी हम सब लोगों नमाजें पढ़ी नमाज पढ़ने के बाद पूरे मुलक की फला और भाईबूती की दौाए मांगी हमारा जो देशै आपकी सद्भाव भाईचारे का देश इसलिए कहा जाता है सारे जहां से अच्छा हैं दो इसला हमारा आज पूरे मुलक की फला बहबूती के लिए, प्रवेश्द की फला बहबूती के लिए, तरक्य के लिए, फशाली के लिए हम लोग Prague माया मादे हैं आज एदुलाशा का टैवार है अभी नमाज के बाद अल्ला के सान में अफ़ला के हुजूर में लोग पुर्बानियां अपने पेश करेंगे और एद की खुशियां मनाएंगे आज एद जुआ का दिन है नमाज आदा होगे नमाज परके सारे लोग एदगा से बाहर आके सब एद मिलान हो रहा है और अपने अपने घर जाके सब पुर्बानियां करेंगे घर जाने के बाद जबल पुर्मा अमन काइम रहे ये एद का मखलब है इदूल अजहा के इस पर्व को कुरवानी का प्रतीत माना जाता है, नमाज के बाद जानवरों की कुरवानी भी जाती है नेतजी सुभाशन रुबोस के इंदी कारगार में इदुल अज़ा पर्व पर मुस्लिम बंदियों और कैदी भाईयों ने इद की नमाज अदा की जेल में कादी हाफिस मौलाना मुहमत अब्दुल लजी कादी ने नमाज अदा कराई इस अबसर पर कैदी और बंदी भाईयों ने इस दूसरे को गले लगाया और पर्व की मुबारक बाद दी नेतजी सुभाशन रुबोस के इंदी कारगार जबलपुर में भी इदुल अज़ा पर्व पर ईद की नमाज होई जेल के कैदी और बंदी भाईयों में जेल परिसर में ही इद की नमाज अदा की और एक दूसरे को गले लगाकर इद पर्व की मुबारक बाद दी जेल में शहर कादी मौलाना मुहमद अब्दुल लतीब कादी ने कैदी और बंदीयों को नमाज अता कराई बोरे बाताय। तो वहीं शाष्टी अवकाश होने के बाद भी मुस्लिम बंदी और कैदियों से मिलने आने वाले उनके परिजनों को मुलगात की सुविधा प्रदान की गई जेल में करीब पौने तीन सो बंदी और कैदि भाईयों ने नमाज अदा की रांजी कोकरफुर वार्ड में पिछले एक महिले से भीशर जल संकत व्याप्त हैं लोग पानी के चक्कर में काम पर नहीं जाता रही हैं टैंकरों से पानी भरनी में छगड़े हो रही हैं लेकिन जिमिताव रग और अधिकारी ध्यान नहीं दी रही रांजी कोकरफुर वार्ड में भीशर जल संकत व्याप्त हैं पीने का मीठा पानी नलो में नहीं आ रहा है तिस नगनिगम के टैंकरों के सहारे शेटी में पानी पहुच रहा है लेकिन इसमें भी विवाद हो रही हैं लोगों को पानी के लिए भटकना पड़ता है शेटी ममा काम पर ना जाती हैं पानी का इंतजार करते हैं कि टैंकर कब आयों पानी रहा है बिल्कुर नल पानी की बहुत जादी दितकर जा रही है लेकिन यहां पर देख रहे हैं लगभग एक महा हो रहा है यहां दोनों टाइम दो पीजे का पानी नहीं मिल पा रहा है जंता परिशान है लोग पानी के लिए जो दिन भर बैटे रहते हैं लोग काम छोड़ छोड़ कर जो है अपना केवल इंतजार करते हैं कि कब टैंकर आ जाय तो हम पानी भर है जिसके बार हम दूसरा काम कर हम निउ गोकल फूड़ की निवासी हैं और हमारे यहां एक महीन उने से पानी की बहुत समस्या जा रही है गी पार्शर ज़ल जिए पर पानी ठ्रवर बहुत की निवासीं का कहना है कि नर्मीदा की किनारे बसा बर्स चबल पूर्प्यासा है या हैरत की बात है, शहर में पानी की कमी नहीं है, लेकिन जल वित्रन विवस्ता चौपट है, जिसमें कोई सुधार नहीं हो पा रहा है, जल वित्रन विवस्ता में सुधार होना बेहत जरूरी है शहर के अंदर घंबो पर लगी स्ट्रीक लाइटें दिन में भी चलती रहती है, इससे बिश्ली की बरबादी हो रही है और जंता का नुक्सान ही हो रहा है, लेकिन इस ओर ध्यान नहीं दिया जा रहा घंटाघर से हाइपोर चौक के बीच बिश्ली के घंबो पर लगी स्ट्रीक लाइटें दिन में भी चलती रहती है, वित्त्रिभाग एक तरफ तो बिश्ली की बजट के लिए तरह तहे के उपाय करता है, लेकिन इसके बाद भी दिन के समय स्ट्रीक लाइट जलने से कई य बिश्ली विवाग और नजनीदम के अधिकारी कर्मिचारी दिन के समय जलबही स्ट्रीक लाइटों को बंद करने के पुक्ते इंतजाम नहीं कर रहे हैं, लेहादा बरबाद हो रही बिश्ली पर अंकुष नहीं लगपा रहा है जबरबुर के रांजी धाना शेत्र के बड़ा पत्र इलाके में तीन बदमाशों ने शराग दुकान में खुच कर ना सिर्फ तोफोर की, बलकि कर्मिचारी को तलवार मार कर घायर भी कर दिया वारदात के CCTV वीडियो भी सामने आई है जबर कर्मिचारी की शिकायद पर रांजी पुलिस ने बदमाशों के विरुदि प्रकरन दर्श किया है रांजी धाना शेत्री के बड़ा पत्र इलाके में तीन बदमाशों ने देराज शराग दुकान में खुच कर ना सिर्फ तोफोर की बलकि दुकान के कर्मिचारी अखिलेश कुपता पर तलवार से हमला कर दिया या वारदात CCTV कैमरों में कैड हुई है वारदात के CCTV वीडियो भी सामने आई है पताये जाता है कि तीनों बदमाश दुकान पहुचे थे और उन्होंने पहले पैसे और शराब की मांग की थी जब दुकान की कर्मिचारी ने कहा कि वो कर्मिचारी है और उसके पास पैसे नहीं है तो यूबक वापस चली गए और फिर 15 मिनित बाद वापस आकर उन्होंने पूरी दुकान तहस नहस कर दी इतना ही नहीं कर्मिचारी अचलेश कुप्तर पर तलवार से हमला कर दिया जिससे वह घायन हो गया उसे लाश के लिए अस्पिताल में भरती किया गया है घटना की जानकारी लगते ही पुलिस मौके पर पहुच गई थी हमला करने वाले तीनों बदमाशों के नाम पुलिस के सामने आए है पुलिस का दावा है कि जल्द बदमाशों को गिरफ़तार किया जाएगा बताया जाता है कि शराब तुकान में तोर्फोर करने के पास तीनों बदमाशों ने टुमना एरपोर्ट रोर्ट पर भी आतंक मचाया और रहगीरों से मार पीठ के खजी सीयर बाइपास के पास उसे शमीन कबारी के कबारखा ने रजा मैटल इंडस्री में बीटे 25 अप्रेल को भीशर विसकोर्ट हुआ था घटना के बाएप से इंडस्री का मालिक शमीन रजा फरा है उसकी गिरतारी पर पुलिस में 30,000 रबाए का एनाम भी खूशित किया है परा हिस्टी शीटर शमीन कबारी के खिलाफ कोर्ट ने गिरतारी वारन चारी किया है कोर्ट ने यह भी कहा है कि 29 जून तक हर हालत में शमीन कबारी कोर्ट में हादिर हो नहीं तो उनकी संपक्ति को करने की कारवाई की जाएगी खज़ी चलिया बाइपास के पास रजा मैटल इंडस्ट्री में बीते 25 अप्रेल को हुए धीशन विस्पोर्ट के मामले में अब तक इंडस्ट्री का मालिक हिस्ट्री शीटर शमीन कबारी फरार है पुलिस ने शमीन की गिरस्तारी पर 30,000 रुपए का इनाम घोशित किया है इधर कोट ने फराज शमीन रजा के विरुद गिरस्तारी वारन चारी किया है साथ ही ये कहा है कि शमीन हर हाल में 29 जून तक कोट में पेश हूँ और अपनी संपक्ति का व्योरा पेश करे अन्ने फारा अधरकाल का प्रफ्रेंट में जो आरोपी है इसके ओपर 80-23 की कारवाई जो है वो कोट के माधियम से कराई जा रहे है इस मामले में पुलिस शमीन के बेटे और मैनेजर को गिरतार कर चुकी है लेकिन घटना के बाद पे ही शमीन फरार चल रहा है जवरपुर के घोसरपुर थाना जरगत ग्राम खची में दो परिवारों में जमनीली विवास को लेकर खूनी संखर्श हो गया इस घटना में दोनों पक्ष के लोग घायल हुई देराग घटना में घायल इस पक्ष के कुछ लोगों को इलाज के लिए मेडिकल अस्वदार में भरदी कराए गया जहाँ कुछ घायलों की हालत ना जुपनी पाँच लोग थे वो लोग जो सुरेंद पटेल, महेंद पटेल, साहिल पटेल और सेखु पटेल और उन्हीं के भईये भी थे साथ में पाँच लोग थे सागर तो उन लोगों ने जमीन पर कबजा करते रखे हुए हैं सरकारी जमीन पर वहां टप्रा रखा हुआ है वहां पर आवेद बेचे जाते हैं जैसे इसराव जुआ खलवाया जाता है चक्तर से उन्हीं मोचा जी और उनके परवारे के लोग कटाई कर रहे थे लाठी लेकर और तलवाल लेकर और सबबल लेकर और राइड वगएर लेकर आए और अचानक से हमला कर दिया जिससे मेरे मोचा जी को और उनके पिता जी को बहुत ज़्यादा गंभी चोटाई है एलाज चल रहा है घटना के बाद पुलिस में प्रकरन दर्ज किया है और मामले की जाच शुरू कर दिया गोरबजार खाना खेटे में जुए सक्टे और अवैश अराब के कारूबार के विरोध में कॉंग्रिस सारे करताओं ने थाने के सामने प्रदर्शन किया और नारे बादी की कॉंग्रिस कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि शेत्र में अवैश शराब और जूए सट्टे का कारोबार चरम पर है लेकिन पुलिस इस पर अंकुछ लगाने में ना काम है प्रदर्शनकारी कारिकरताओं ने थाने के सामने नारे बादी कर आग रोप लगाया कि थाना शेत्र के अलग-अलग इलाकों में अवैश राप का धंदा और चुवास सट्टा चरम पर है। बाजू तिसके पुलिस इस पर अंकुष लगाने में विफल हो रही है। ऐसे में कानून जरस्ता पर सवाल खड़े हो रही है। पुलिस सारे करताओं ने CSP को इस जवरान एक मांग सत्रफाबा और जुए सट्टे और शराप का अवैर कारुबार कर रहे लोगों पर कारिवाई करने की मांग थी। पुलिस में जाम लग जाता है अगर ट्राफिक जाम हो जाता है। पुलिस पर सुचना देने के बाद भी पुलिस कारवाई नहीं करती है। प्राजनितिक शरण अच्छर के कारण जितने भी ये सराप दिक रही है। अवे सराप चाह जुआ सक्टा हो। पुलिस भी इस पर सहय दे रही है। इसके कारण ये फ़ल बूल रहे है। अगर जल्ड तो जल्ड इन पर कारवाई नहीं होती है तो केंट कॉंग्रेस और पुरी कॉंग्रेस पार्डी आगे उगरान दो रंग करें। थाना शेटर में अव्यान संचले करने वालो पर सक्ट एक्षन दिया जाएगा। खबने लगदार जारी है आप देखते रहें दीजिए